लंब दंड गोल पिंड मार धाड़ प्रतियोगिता मतलब Cricket. Cricket का दूसरा मतलब होता है क्या? झींगुर, जो कान में चला जाए तो बहुत परेशान करता है। हम बचपन में ऐसा सुना करते थे। और ये जो Cricket हमारा है वो अगर हमारे जहन में, हमारी रूह में चला जाए तो हमें बहुत पूरी तरीके से मायूस, हताश, परेशान, खुश कर जाता है। हाल ही फिलहाल में 2023 का World Cup हुआ और वो कहीं ना कहीं हमें मायूस कर गया, दुख दे गया। लेकिन कोई बात नहीं, आज हम भावनात्मक बात नहीं करेंगे, इमोशनल बातें नहीं करेंगे, आज हम जानकारियों के ऊपर बात करेंगे, फैक्ट्स के ऊपर बात करेंगे। फैक्ट्स क्या हो सकता है कि World Cup जीतने वाले को 25 लाख की क्राफ्टेड ट्रॉफी मिलती है, 33 करोड़ रुपए का प्राइज मनी मिलता है, हारने वाले को फाइनल में जो 16 करोड़ रुपए मिलता है और सेमीफाइनल में हारने वाले को 6.5 करोड़ रुपए मिलता है। ये तो कुछ फैक्ट्स की बात हो गई। तो आज हम Cricket की बात करेंगे। Cricket ऐसा खेल जो आज पूरी दुनिया में खेला जाता है, दुनिया में प्रचलित हो गया। फीफा फुटबॉल World Cup के बाद जो है इसमें बहुत ज़्यादा रेवेन्यू आ गया। ICC के पास, बीसीसीआई के पास काफ़ी रेवेन्यू आ रहा है। ICC का अगर आप इनकम देखेंगे तो लगभग चार, चा, लगभग साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर के लगभग है और 223 मिलियन डॉलर ये खर्च करती है। लेकिन अब इस पर हम गौर डालेंगे कि इंग्लैंड में 16वीं शताब्दी में जब शुरू हुआ तो ये जो है कि एक बच्चे का खेल था। भाई बच्चे अपना लकड़ी उकड़ी लेके बॉल आती थी, फेंकते थे, मारते थे, कोई प्रचलित नहीं था। लेकिन उसके बाद इसका चर्चा बढ़ा और चर्चा बढ़ा तो खर्चा बढ़ा, खर्चा बढ़ा तो इनकम बढ़ी और पब्लिसिटी बढ़ी। आज हम सबसे पहले फोकस करेंगे World Cup के ऊपर। देखिए World Cup 2023 में हुआ, लेकिन World Cup की शुरुआत कहां से हुई? World Cup की जो शुरुआत हुई वो 1975 में शुरू हुआ इंग्लैंड में, जो इंग्लैंड और इंडिया के बीच में पहला मैच खेला गया। इंग्लैंड के अंदर 1975 में जो मैच खेला गया, जो ओडीआई वनडे इंटरनेशनल खेला गया, उसमें वेस्ट इंडीज विजेता रही। जो मैच था 60 ओवर का, उसमें टीम ने पार्टिसिपेट किया 8। और आज 2023 के World Cup में 10 टीम है, 2027 के World Cup में आपको 14 टीम मिलेगी कॉम्पिटिटर्स। लेकिन बात करते हैं उसके बाद, आपको पता है कि World Cup हर 4 साल के अंदर खेला जाता है, तो 2023 में खेला गया, फिर 27 में खेला जाएगा, 1975 में खेला गया तो 1989 में फिर खेला गया, उन्नीस सौ नवासी नहीं उन्नीस सौ उन्यासी। उन्नीस सौ उन्यासी के अंदर फिर से इंग्लैंड में खेला गया, फिर से 60 ओवर का हुआ, फिर 8 टीम पार्टिसिपेट की और फिर से वेस्ट इंडीज जीत गई। फिर 1983 में खेला गया और 1983 में इंडिया अनफॉर्चुनेटली जो है कि जीत गई, वो भी 60 ओवर का मैच था। अब 1987 में इन मतलब इंग्लैंड के बाहर पहली बार जो है कि कंबाइन होकर 3 देशों ने जो है कि इसको खेला और वो 50 ओवर का मैच हुआ और उस वक्त ऑस्ट्रेलिया ने उसको जीत लिया 1987 में। फिर 1992 में खेला गया, 1992 में पाकिस्तान ने जीता, 1986 में श्रीलंका ने जीता, फिर निन्यानवे में ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया, फिर 2002 में ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया, फिर 2007 में ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया, फिर 2011 में इंडिया ने जीत लिया, फिर 2015 में ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया, फिर 2019 में इंग्लैंड ने जीत लिया और फिर 2023 में फाइनली फिर ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया। मतलब टोटल इंडिया के पास है 2 ओडीआई टाइटल्स, वेस्ट इंडीज के पास है 2 ओडीआई टाइटल्स और उसके बाद पाकिस्तान के पास एक है, श्रीलंका के पास एक है, इंग्लैंड के पास एक है और साथ में ऑस्ट्रेलिया के पास 6 है। तो सबसे ज्यादा ओडीआई वनडे इंटरनेशनल जीतने वाली जो टीम बन जाती है वो ऑस्ट्रेलिया बन जाती है। अब आपको बात करें कि इसमें सबसे पहली चीज जो है कि बड़ी चीजें हैं, आप इस बॉडी को समझिए, पूरी ऑर्गेनाइजेशन को समझिए। जो ओडीआई है वो एक ICC का, इंटरनेशनल Cricket काउंसिल का पार्ट है। ICC हेड बॉडी है इसकी। जैसे हमारे भारत देश में Cricket की हेड बॉडी जो है बीसीसीआई है, बोर्ड ऑफ Cricket, राइट, क्या बोलते हैं, हाँ, board of cricket council of India, board of cricket council of India, BCCI, हाँ, board of cricket council of India. अगर फुल फॉर्म में दिक्कत होगी तो आप देख लीजिएगा। ICC international cricket council. ICC जो शुरुआत हुई वो 15 जून 1909 को शुरुआत हुई, जिसका नाम था इंपेरियल Cricket कॉन्फ्रेंस। इसका पहला नाम जो था इंपेरियल Cricket कॉन्फ्रेंस। फिर ICC का 1967 में दूसरा नाम पड़ा जो है कि international cricket conference, international cricket conference. 1987 में फिर नाम पड़ा उसके बाद ICC इंटरनेशनल Cricket काउंसिल। आपको पता है कि 2005 तक ICC का जो हेडक्वार्टर था वो लंदन इंग्लैंड में था। 2005 के बाद ये शिफ्ट हो गया यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, मतलब दुबई के अंदर। आज दुबई में काफी जलवा है, मतलब ICC का हेडक्वार्टर सोच लीजिए कि वहां है। जो लंदन में चीज शुरू हुई तो वो दुबई शिफ्ट हो गई। दुबई ने अपने जलवे को दिखाया और जो है कि ICC का हेडक्वार्टर ले लिया। तो आज पैसे भी उसकी वजह से आ रहे हैं, क्योंकि अगर आप ICC का एक इनकम देखोगे तो लगभग चार सौ तैंतीस करोड़, चार सौ तैंतीस मिलियन डॉलर इसकी इनकम है, रेवेन्यू है, और चार सौ तेईस, सॉरी, दो सौ तेईस मिलियन डॉलर इसका एक्सपेंडिचर है। तो मतलब एक इनकम है। इनकम क्या है? टिकटिंग से इनकम, ब्रॉडकास्टिंग से इनकम, कॉपीराइट से इनकम, बहुत सारे इनकम, इनकम के रिसोर्सेस हैं। और ICC international cricket council T twenty international कराता है, टेस्ट मैच भी कराता है, ओडीआई वनडे इंटरनेशनल भी कराता है। तो अभी दो, दो हज़ार तेईस में, दो हज़ार तेईस में जो हमने देखा वो ओडीआई है, वनडे इंटरनेशनल है। मतलब जो 1975 से चालू हुआ और 2023 में खेला गया, अब 2027 में खेला जाएगा फीफा World Cup की तरह। यह भी एक जो है कि Cricket World Cup है। अब पहला जो इंटरनेशनल टेस्ट या पहला इंटरनेशनल जो, अ, मैच खेला गया, Cricket खेला गया, वो कनाडा और USA, United States of America के बीच में खेला गया 1844 में। मतलब Cricket का इतिहास आप देखेंगे तो काफी नाइनटीन सेंचुरी से पहले, एटीन सेंचुरी से पहले, सेवनटीन सेंचुरी से पहले, सिक्सटीन सेंचुरी में इसकी ओरिजिनेशन, उत्पत्ति दिखाती है।
अब धीरे धीरे बहुत ज़्यादा प्रचलित हो गया और प्रचलित होने के बाद ये काफ़ी जो है कि हवा बनाया हुआ है, मार एकदम दिलों में जो है कि रौनक जगा दिया है सबके काफ़ी। अब बात करेंगे, मैंने जैसा कि बताया साढ़े छः करोड़ सेमीफाइनल में हारने वाली टीम को मिलता है, फाइनल में हारने वाली टीम को 16 करोड़ रुपया मिलता है, फाइनल में जीतने वाली टीम को 33 करोड़ रुपया मिलता है और 25 लाख की लगभग वो क्राफ्टेड ट्रॉफी होती है जो कि हैंडओवर की जाती है। उसी तरीके से आप फीफा world cup की ट्रॉफी देखेंगे तो इससे कई गुना महंगी होती है। आईपीएल की ट्रॉफी भी लगभग जो है कि होती है और आईपीएल में जीतने वाले को जैसे कि हमें पता है 20 करोड़ रुपया टीम को मिलता है और फाइनल में हारने वाले को 15 करोड़ मिलता है। तो ऐसे कुछ फैक्टर्स हैं। आईपीएल क्या है? आईपीएल बीसीसीआई का पार्ट है, ओडीआई जो है ICC का पार्ट है। जो हेड है एक तरीके से जो कह सकते हैं कि पूरी दुनिया के Cricket का हेड है वो ICC है और जो इंडिया का हेड है वो बीसीसीआई है। तो World Cup के ये कुछ रहे तथ्य। सबसे ज्यादा रन मारने वाले सचिन तेंदुलकर, सबसे ज्यादा जो है कि विकेट लेने वाले मैकग्राथ, अभी जो है कि हाल ही फिलहाल में शमी का नाम हुआ, फिलहाल जो है कि सेंचुरी में विराट कोहली का नाम हुआ 50 सेंचुरी का। बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी ये World Cup दे जाते हैं और World Cup बहुत ज़्यादा जो है कि कहीं ना कहीं हमें खुशी भी देते हैं, गम भी देते हैं, आंसू भी देते हैं और साथ साथ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट और एक्साइटमेंट भी जगा जाते हैं। तो अभी आपको हाल ही फिलहाल में पता है कि 1,32,000 लोगों ने जो है कि आ, मिस्टर मोदी स्टेडियम में, मतलब बोले तो गुजरात में देखा और लगभग 6-7 लगभग पहुंच गया था बिलियन व्यूज़, नो बिलियन नहीं यार, मिलियन व्यूज़, राइट, बिलियन में तो प्रॉब्लम दिक्कत हो जाएगी, कितना था, हाँ तो मतलब आ, कह सकते हैं कि 5-6 करोड़ लोगों ने लाइव देखा। तो एक तरीके से इसको बहुत लोगों ने जो है कि देखा, बहुत लोगों ने जो है कि बहुत लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया। एक सर्वे ने बताया था इंडियन जो होते हैं, भारतीय लोग Cricket में बहुत इंटरेस्ट रखते हैं, लेकिन फिर दूसरे सर्वे ने बताया कि, कि हम भारतीय लोग Cricket में इंटरेस्ट रखते हैं लेकिन अपनी टीम के लिए, इंडिया के लिए, भारत के लिए। बाहर के Cricket होता है हमें उससे मतलब नहीं होता है, लेकिन हमारे देश की जहाँ की टीम की बात आ जाएगी वहाँ हम पूरी तरीके से जो है कि इंटरेस्ट जगाएंगे, इंटरेस्ट लेंगे, चाहे वो हमारी टीम बाहर जाके खेले, हमारे देश के अंदर हो। तो 2011 में जैसे कि इंडिया होस्ट किया था Cricket, इंडिया ने फॉर्चुनेटली जो है कि जीता था, ऑलराइट। उसके बाद 2023 में आ, हमने फिर से होस्ट किया, इंडिया ने होस्ट किया, बट अनफॉर्चुनेटली हमने उसको खो दिया फाइनल में आके सारे मैचेस को जीत के। अब इसमें एक चीज़ हमें और समझना है, तो बीसीसीआई जो है, बीसीसीआई जैसे वीमेंस Cricket लीग जिसको डब्ल्यूपीएल बोलते हैं, आईपीएल इंडियन प्रीमियर लीग कराता है, रणजी ट्रॉफी कराता है, राइट। उसके बाद जो है कि ईरानी ट्रॉफी कराता है और जो है कि बहुत से ऐसे ट्रॉफीज़ है वो कराता है। उसके बाद इसकी कहीं ना कहीं जो है कि बीसीसीआई ICC से मिल के कुछ क्रिकेट्स कराता है, जैसे इसको होस्ट जो किया था बीसीसीआई ने किया था World Cup को, जो है ओडीआई था 2023 का। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हम अपने जहन में बैठा सकते हैं, ले सकते हैं और रख सकते हैं, और ये कहीं ना कहीं हमारे लाइफ में, जीवन में काम आएगा। तो थैंक यू वेरी मच. आज Cricket के फैक्टर्स थे और आगे मिलेंगे फिर और कुछ फैक्टर्स और केस स्टडीज़ को लेके आप बने रहिए। Thank you so much, may God bless.